प्रवाद प्यारे बच्चों, मैं डोली लुना अस्कियम परिवाद की ओर से आप सब का हिंदी ओर्लाइन क्लास में स्वागत करती हूँ, अभिनादन करती हूँ तो बच्चो आज हम हिंधी वयातरन का पाठ संक्या च्यार कर रही हैं, जिसकी आज हम तीसरा भाग sitten करने जा रही हैं। पहले भाग में हम ने सीकhा कि शब्द कहते किसी, कौन-कौन से होती हैं, शब्धों के परकार कौन-कौन से होती हैं, तो उस पे हमने चर्चा की थी, दूसरे भाग में हमने शब्दों के प्रकार जिसे पहला जो प्रकार है उत्पत्ति के अधार पर, उत्पत्ति के अधार पर शब्दों पे हमने चर्चा की थी, कि उत्पत्ति के अधार पर कौन-कौन से शब्द होती है, कौन-कौन से प्रकार होते हैं तो उसके बारे में हमने डीटेल से उसमें चर्चा करने थी आज हम करने बाले हैं शब्दों का दूसरा प्रकार है रचना के अधार पर यानि शब्दों की रचना के सेवरी आज यह हमारा दूसरा टोपिक है सब्दों के जो बेद होती हैं सब्दों के कितने बेद होते हैं उसमें हमने चार बेदों के बात की थी थी ना उत्पत्ति के अधार पर रचना के अधार पर अर्प के अधार पर तो आज हम इसका दूसरा बाग जो है रचना के अधार पर शब्दों के परकार के बारे में जा दो हैं तुनाओं नाओ झूटते हां उसके हैं जैसे कि पहला अगर मानने तो हम रूina कहए सख्ङे है रूड शब्थ कौनशी शब्थू? रूड शब्धू थी इसे 诉र्फे दीरी लिएट रूड शब्थू कहते किसी है दूसरा है योगित शब्द, योगित और तीसलिक इसका बैठ है योग रूड़ शब्द- योग रूड़ोग तो आज हम इसी पे चबशा करने वाली है तीन प्रकारों के शब्दों के तीन प्रकारों के बारे में यूग रूड योग रूड शब्दों पे हम बात करेंगे तो अगर हम सरसे पहले बात करें, रूड शब्द किसे कहते हैं, रूड शब्द के अरहे हैं, जो कि तूपडे करने परकियाा दो कोई अर्थ नहीं निकलता हो, वो क्या कहलाती है? मूट शब्द कहलाती है, हमारे कौन सो शब्द कहलाती है, प्रूट, तो हमें इसे लिख सकती है, एसे शब्द जो किसी बस्तु व्यक्ति, एसे शब्द जो किसी बस्तु व्यक्ति रिया स्तान के लिए, के लिए, प्रियोग में, के लिए, प्रियोग में, चले आ रही हैं, प्रियोग में, चले आ रही हैं, यानि जो प्रियोग में लिए जा रही हैं, जिनके टुकडे करने पर कोई अर्थ नही निकलता, उन्हें रूट शब्द कहती हैं, उन्हें रूट शब्द कहती हैं, तो हमने क्या प्रिवासा लेखी, इसे शब्द जो किसी बस्तु, ब्यक्ति या स्थान के लिए प्रियोग में लाए जाते हैं, यानि कि किसी बस्तु का नाम हो, किसी ब्यक्ति का नाम हो, या कि कोई स्थान का नाम हो, जो हम परचन में ला रहे है, जो पर्योग में हम ला रही है. चले आरही है, जिनके टुपडे करने पर यानि, जब उनका खंडित रूप कर दिया जाएगा, खंडित करने पर उस खंडित रूप का कोई अर्थ नहीं निकलता, वो क्या कहलाता है? वो हमारे रूट शब्दों में काउंट होते है, जीसे कि इक अधारण के रूट में हमें एक शब्ड लिखा माली जी अधिर, में लिखा शेर हमें शब्ड लिख्थ, तो जंगलका राजा अध। यह उसकी बार करें हम इए सेर हमने शव्ड जिखा अब इसके अगर हम टुपड़े आलग टुपड़े कर दिया अर्थ नहीं निकल रह नहीं है तो यह जो खंडित है पनीध है उसे ही हम कहते है यह हमारे रूडशब्त कहलाती है दूसरा है क्या है अगर क्रजना के आतारके शब्तों का योग शब्त, कौनसी शब्त? योगिक शब्त अगर हम योगिक शब्दों की बात करें कि योगिक शब्द कहते हैं योगिक का मतलब होता है योगिक योगिक यानि योग से बना यानि दो शब्द आपस में मिलकर जब बने गया और उनका कोई अर्थ निकलता है तो वो क्या कहलाते हैं योगिक शब्द कहलाते हैं तो हम इस अर्थ योग से बनने वाला वो हम आपने बार करेंगे कि किस तरी किसी बढ़ी बढ़ी शब्द योग से बढ़ी वाला वे शब्द हम लिखेंगे वे शब्द जो वे शब्द जो दो या वे शब्द जो दो या दो से अधिक शब्दों के शब्दों के मेल से बनते हैं उन्हें योगिक उन्हें योगिक शब्द कहती हैं उन्हें योगिक शब्द कहती हैं किसे जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनता है वो क्या कहलाती हैं हमारे योगिक शब्द कहलाती हैं जैसे कि हम कह सकती हैं कि संदी भी छेट जो करती हैं संदी के जो डो टुपड़े होती है उनका कोई न कोई अर्थ होता ना तो जब वो मिलते हैं तो उनका एक अर्थ बनता है उनका कोई मतलब बनता है तो वो होती है हमारे योगिक शब्द उन्हें योगिक शव्दों के सार्थक खंढ किये जा सकते हो जिनके योगिक जो शब्द है उनके सार्थक खंढ किये जा सकते हो या निस सार्थक हाम यह भिरी किए सेटДа है, सार्थक अर्थ Kath वाले खंड ऐसे टुकडे जैसे कि हमने शक्त लिखा पाठ धन शाला यानि यह तो हमने लिखती है पाठ और दूसरा लिखती है शाला यहां शाला का मितलब क्या हो गया हमारा अर्थात पाठ का घर पाठ शाला का अर्थ बनेगा पाठ का घर हम लिखती है जैसे पाठ शाला शुद लिखती है पाट का घर यानि जहां पर हम पढ़ती है पढ़ने का स्तान तो वो क्या कहलता है हमारा पाट यहां पर हम बात करें पाट यानि जो हम पाट पढ़ रहे हैं यानि चिप्ट की बात कर सकती है शाला यानि घर तो पाट जहां पर हम पाट पढ़ती है तो वो क्या कहलता है पाठ शाला यानि दोनों शब्दों का क्या बन रहा है कोई अर्थ बन रहा है यानि ये सार्थक शब्द है पाठ भी हमारा सार्थक शब्द है जब इन दोनों का मेल होगा तो क्या बन जाएगा पाठ शाला तो जिसे हम किसे कहते है पाठ शाला जो हमारा तो यह होती है हमारे योगिक शब्द यायनि जिनका कोई ना कोई अर्थ निकले खंड का जिसका खंडित रूप है उसका सार्थ अर्थ निकले वह हमारे योगिक शब्द कहनाती है अब हमारा इसका जो रचना की अदातर रूट शब्द कर रही है उसका जो तीसरा और अंतिक जो बेड है वो कौन सा है योगुरूड। किसे कहती है रूट तो कहती है जो सब्सक्रण से अर्थ है उर्थ नहीं कोई शब्दों को बात करेंकर यहां योगियो घ। अगला हमारा इसका तीसरा जो फर्दू है योग रूड अब बात करें कि योग रूड जो है वो किसे कहते हैं तो योग रूड का अर्थ होता है योग योग प्लस रूड यानि अर्था योगिक होते हुए भी विसेश अर्थ देने वाला यानि वोग रूड जो योगिक होगा दो टुकडे मिलेंगे दो टुकडे मिलेंगे फिर उसमें अर्थ कोई बिसेश निकलेगा यानि कोई तीसरा अर्थ नेकलेगा तो तो वो योग धन रूड इसका अर्थ हो गया अर्थात योगिक को पोते हुए भी अर्थात यानी योगिक को पहने पड़ा था कि दो तुपड़े आपस में मिलती है जिनका कोई ना कोई साथ अर्थो तक वो योगिक कहलाती हैं अर्था योगिक होते हुए भी योगिक होते हुए भी विसेस यानी यह कोई विसेस अर्थ वाला यानी अलग से ही कोई अर्थ देने वाला जो शब्द जो शब्द दो या दो से या दो से अधिक दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से शब्दों के मेल से मेल यानी मिलने से मेल यानी क्या होगा मिलने से मेल से बनती हैं मेल से बनती हैं और किसी विसेश अर्थ में प्रियोग किये जाते हैं प्रियोग किये जाते हैं उन्हें योग रूड शब्द कहती हैं क्या कहती हैं उन्हें योग रूड शब्द कहती हैं एक बार दुवरा से इसकी प्रिवासा फिर देन लिजें योग रूड शब्द किसे कहती हैं योग रूड का अर्थ है योग दन रूड यानि योग में वोरण उभूट अर्थों का अर्थात योगिक होते हुए भी कौन से होते हुए योगिक होते हुए भी विसेश कौन सा अर्थ देगे वो विसेश अर्थ परकट करेंगे विसेश अर्थ देने वाला जो दो शर्थ जो शर्थ दो या दो से अधिक यानि या त अर्थ का बुद्स करवाते हैं या विस्यस अर्थ में प्रयोग किये जाते हैं उन्हें यानि उनुका अर्थ कोई विसेस निकल रहा हूं तो वो क्या पहलाती हैं हमारे योगूड शब्द होती है कुदारण के रुप में जैसे हमने एक शब्ड लिखा, credential डसानन, मेरी एक शब्ड लिखा दसानन, अब दसानन का मतलब क्या हुता है, दसानन यानि दस मुution वाला, तो दस विखो वाला कौन था, रावण, यानि अगर हमने दसानन शब्ड पढ़ा, तो इसका मतलब क्या गर्फ के अपना दस धर्ण आनन यानि दस मुहे वाला हम दी सकती है 10 मुहे वाला पौन रावन दस मुहे वाला होगा रावन उतना तो यह हमने दिख दिया 10 धर्नन दस दस कमकलव यानि संख्या वाले जो किंति होती है दस धन आनन आनन यानि को दस मुठेवाला कोण रावण ये विसे से अर्फ दे रहा है इसलिए यह हमारा क्या हो गया योग रूड शब्द में काउंट होगा इस दिखी के जो शब्द होती है वो योग रूड में काउंट होता है उधारण के रूप में जैसे हमें एक हिमाल्य हमाल्य शब्द का लिखा हम खंडी गल्प करेंगे यानि जब इसको टूपड़े करेंगे तो क्या करेंगे हीम दन आल्य हमाल्य हम एक आल्य है एक विसे पहाड के लिए हीम आल्य है हीम आजय यानि किसका नाम हो रहा है यहां एक पहड की बात हो रही है जहां पर बर्थ भवारी होती है तो यह हीम आजय क्या हो गया है एक विशेस अर्थ परकटे कर रहा है इसलिए यह हमारा योग रूप सब्द में काउंट हो रहा है तो यह था आपका दूसरा बहावे रचना के अधार पर च्यास वरी शुव्य मार्त traveling प्रोती है रूण ही और योग रूप रूड योगुप और यह राचना के अधार पर है अगर आपसे पूछा जाए कि शब्द जो होती है वो रचना के अधार पर कितने परकार के होती है तो आपने कितने परकार के बताने है तीन परकार के बताने है कितने परकार के तीन परकार के कौन-कौन से अगर पूछा जाए कि कौन-कौन से होती है तो आप क्य तो संकर संकर नोब नियुंद डॉ меся नहीं बना दो फार कोंकि होते है टॉप जाइव यह है ऑपने हैं लिएह अच्छे से याद्सराइस champagne और नेज policy ऑपनों करेंगे रचना की आदाराण पर हें हमारी हिवार hurricane नेक्स्ट क्लास में हम तीसरा जो अपना शब्दों का प्रकार है, तीसरा प्रकार कोन है, प्रियोग के अधार पर, तो नेक्स्ट क्लास में हम प्रियोग के अधार पर शब्द कोन-कोन से होते हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है स्टूडेंट, ओके फिर मिलेंग अगली क्लास में तब तक के लिए जय हिन जय भारत